नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि यूपीपीसीएल का बिजली का बिल आप कैसे जमा कर सकते हैं, साथ ही बिजली का बिल आप कैसे चेक कर सकते हैं और इसके अलावा बिजली का बिल जमा करने के बाद में आप उसकी रसीद जो है कैसे निकाल सकते हैं, ये पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। और ये सारा काम आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ही कर सकते हो। तो कैसे करना है चलिए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ही गूगल खोलना है, सर्च बार में आपको टाइप कर देना है U P P C L online dot com, ठीक, U P P C L online dot com, इस प्रकार से आप टाइप करेंगे U P P C L online dot com. उसके बाद में आपको क्या करना है, सर्च करा देना है, ठीक। जैसे आप सर्च कराएंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से Uttar Pradesh power corporation limited की वेबसाइट खुल के आ जाएगी, ठीक। यहाँ पे आने के बाद में सिंपल सा यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है इंस्टा बिल पेमेंट, ठीक। तो यहाँ पे आपको इसी के ऊपर क्लिक कर देना है और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे सिंपल सा यहाँ पे देख सकते हैं आपको सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट में जाना है। आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट कर लेना है, यानी कि अपने जिले का नाम सेलेक्ट करना है, ठीक। उसके बाद में आपको क्या करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। अगर आपके पास अकाउंट नंबर नहीं है और नया अकाउंट नंबर कैसे निकालते हैं, क्योंकि अकाउंट नंबर में यूपीपीसीएल ने बदलाव कर दिया है, जो पहले वाले अकाउंट नंबर थे अब उस अकाउंट नंबर से आप बिजली का बिल नहीं जमा कर पाएंगे, नया अकाउंट नंबर उन्होंने जारी कर दिया है। तो नया अकाउंट नंबर कैसे निकालते हैं इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा यूपीपीसीएल का नया अकाउंट नंबर कैसे निकालें, उस वीडियो को देखकर आप नया अकाउंट नंबर निकाल सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नंबर अगर रजिस्टर्ड है यूपीपीसीएल से तो आप अकाउंट नंबर नहीं भी डालेंगे तो यहाँ पे आपको जो है इस पे टिक मार्क लगाना है। यहाँ पे आप सिंपल सा मोबाइल नंबर भी डाल के अपना बिजली का बिल देख सकते हैं, साथ ही जमा कर सकते हैं, ठीक। फिलहाल मेरे पास नया वाला अकाउंट नंबर है, मैंने कॉपी करके रखा है, मैं इस पर पेस्ट करता हूँ। उसके बाद में यहाँ पे जैसे एट प्लस नाइन दिया है तो मैं इसे ऐड करके यहाँ पे लिख देता हूं। उसके बाद सिंपल सा व्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक। जिसके बाद में आप देखेंगे कि यहाँ पे आपके बिल की जो डिटेल है यहाँ पे खुल के आ जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट नंबर है, साथ ही कंज्यूमर का नाम जिसके नाम से कनेक्शन वगैरह है, ड्यू डेट वगैरह सारा कुछ यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो भी आपका टोटल अमाउंट पे करना है, आपका जितना बिल होगा यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ सोलह रुपए का ये बिल है। अब जितना भी बिल आप जमा करना चाहते हैं आप यहाँ पे डाल के जमा कर सकते हैं। फिलहाल हमें पूरे बिल को जो है जमा करना है, ठीक। तो यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं बिल जमा करने का, ठीक। तो ऐसा नहीं है कि आप मोबाइल से अगर जमा करना चाहते हैं तो नहीं जमा कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देख सकते हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर मोबाइल वॉलेट है तो आप उससे जमा कर सकते हैं। सबसे अच्छा है कि अगर डेबिट कार्ड ऑप्शन चूज करते हैं और आपके पास एटीएम कार्ड है तो आप उससे जमा कर सकते हैं, ठीक। उससे भी अच्छा ऑप्शन है, इधर देख सकते हैं, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे है नेट बैंकिंग ऑब्लिक में यूपीआई भीम दिया है, ठीक। तो अगर आपके पास गूगल पे, पेटीएम, फोन पे कुछ भी है तो सिंपल सा आप इसके ऊपर क्लिक करके आप बार कोड स्कैन करके जो है पेमेंट को कर सकते हैं। तो हम इसी के ऊपर क्लिक करते हैं क्योंकि मैं फोन पे से यहाँ पे इस बिल को पे करूंगा। और उसके बाद में सिंपल सा नीचे जो सबमिट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपकी डिटेल है आ जाएगी, आपका डिस्कॉम नेम, डिस्ट्रिक्ट का नेम, अकाउंट नंबर, साथ ही कंज्यूमर का नाम, और यहाँ पे अगर आपकी email ID mobile number registered रहेगा तो वो भी आ जाएगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, नीचे सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सिंपल सा देखेंगे, यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ठीक, जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पेमेंट वाले पेज पे पहुंचा देगा। अब यहाँ पे अगर आप नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं, जिनमें कि यहाँ पे एक्सिस बैंक या फिर H D F C, I C I C, Kotak या फिर भारतीय स्टेट बैंक यानी कि एस बी आई की नेट बैंकिंग है, तो आप जो है उससे भी जो है पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे और भी बैंक के ऑप्शन दिए गए हैं, तो आप उससे भी जो है पेमेंट कर सकते हैं। ठीक, यहाँ से बैंक सेलेक्ट करके अपनी यूजर आईडी पासवर्ड डाल के नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हैं। ठीक, फिलहाल यहाँ पे हम सबसे अच्छा ऑप्शन आपको बताएंगे जिससे आपको दिक्कत भी ना हो, तो इसलिए आपको यहाँ पे क्यूआर या फिर यूपीआई का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। सबसे सिंपल है कि आप क्यूआर के ऊपर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद में मेक पेमेंट के ऊपर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद में यहाँ पे आपका जो भी अमाउंट पे होना है आ जाएगा, प्रोसीड विथ पेमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो अब आपको यहाँ पे जो है एक क्यूआर कोड जो है देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे नीचे देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं स्कैन क्यूआर कोड। तो आपको क्या करना है, अपने फोन पे, गूगल पे, पेटीएम जो भी आपके पास यूपीआई है, सिंपल सा इस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है। उससे पहले क्लिक here to scan के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद इसे स्कैन करके आपको क्या करना है, पेमेंट को आपको कर देना है। तो मैं अपने फोन पे से इस पेमेंट को जो है डन कर देता हूं और पेमेंट डन होने के बाद में आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। ठीक, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने पेमेंट को डन कर दिया और डन करते ही यहाँ पे देख सकते हैं your bill payment has been successfully completed और यहाँ पे रिसिप्ट नंबर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे आपके बिल की जो भी डिटेल है यहाँ पे देख सकते हैं, जितने रुपए आपने पे किया है आपके सामने आ गया। अब सिंपल सी बात आती है कि इस बिल की रसीद को आपको कैसे प्रिंट करना है, क्योंकि बिल जमा करने के बाद में आपको रसीद की भी जरूरत होती है। सिंपल से यहाँ पे प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं आपके बिल की जो रसीद है यहाँ पे आ जाएगी, यानी कि जो भी आपने बिल जमा किया है यहाँ पे आ जाएगी। अब आपको सिंपल सा यहाँ पे या तो आप सेव एज पीडीएफ कर सकते हैं और अगर आपके पास प्रिंटर है, आपके पास दुकान है, तो आप जो है डायरेक्ट प्रिंटर सेलेक्ट करके इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। तो मैं इसे सेव एज पीडीएफ मैं अपने कंप्यूटर में ही जो है इसे सेव कर लेता हूँ। ठीक, तो मैं इसे जो है सेव कर लिया। इसके अलावा भी अगर आप बिल जो है निकालना चाहते हैं, पूरा बिल की जो डिटेल यानी कि रिसिप्ट है, तो उसका दूसरा भी तरीका है। तो एक मैं नई वीडियो में आपको बता दूंगा। आप वहां से अगर मान लीजिए यहां से पे, आपका पेज कट भी जाता है तो आप दोबारा से भी जाके वहां से अपने बिल को जो है प्रिंट कर सकते हैं। फिलहाल यहां से भी अगर इसे प्रिंट कर लेते हैं ना, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।